Hello friends, this is Paritosh और आप देख रहे हैं आई स्पीक अबाउट मनी। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी इंफॉर्मेशन, एक ऐसी अपडेट आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं कि आपका दिल खुश हो जाएगा। पूरी दुनिया में जहां महंगाई, इन्फ्लेशन, फूड ग्रेन इन्फ्लेशन एक चिंता का विषय बना हुआ है, इस पे बहुत जल्दी आपको पूर्ण विराम लगता हुआ दिखाई देगा। ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं? तो अभी हुआ क्या है कि आप ये खबर थोड़ा ध्यान से पढ़िए। लिंडा थॉमस जो कि यूएस की रिप्रेजेंटेटिव है, एम्बेसडर है फॉर द यूनाइटेड नेशंस, उन्होंने यूनाइटेड नेशंस में ऐसा कहा कि United States is prepared to give comfort letters to shipping and insurance company to help facilitate exports of Russian grain and fertilizer. She noted that Russian grain and fertilizers were not under US sanctions, but that companies are a little nervous and we are prepared to give them comfort letters if that will help to encourage them. अगर मैं बात करूं दुनिया की सबसे ज़्यादा जो कौन सी वो कंट्री है जो सबसे ज़्यादा वीट एक्सपोर्ट करती है, मतलब पूरी दुनिया में सब वो कौन सा देश है जो सबसे ज़्यादा वीट एक्सपोर्ट करता है, तो वो है रशिया। मैं 2021 का डेटा बता रहा हूं आपको, 7.3 बिलियन यूएस डॉलर का तकरीबन रसिया ने एक्सपोर्ट करा। जो पूरे वीट एक्सपोर्ट जो होती है पूरी दुनिया में जो वीट एक्सपोर्ट होता है उसका तकरीबन ये हिस्सा है 13.1%। आज जो आप इन्फ्लेशन देख रहे हो, महंगाई देख रहे हो, उसके पीछे दो रीजंस हैं। सबसे पहला कि रसिया एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहा वीट, क्योंकि वो सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, तो लोगों के पास अनाज नहीं है, और जो बाकी कंट्रीज है वो एक्सपोर्ट बैन कर रही है। काफ़ी सारे देश ऐसे हैं जो पूरी तरीके से डिपेंडेंट है रसिया पे और यूक्रेन पर, तो उनके पास खाने को खाना नहीं है, अनाज नहीं है, महंगा मिल रहा है। ये एक मेन रीज़न है फूड ग्रेन इन्फ्लेशन का। तो रसिया सबसे पहले नंबर पर आता है। उसके बाद अगर आप देखेंगे पांचवें नंबर पे आता है यूक्रेन। यूक्रेन तकरीबन 4.7 बिलियन यूएस डॉलर एक्सपोर्ट करता है, पूरी दुनिया का तकरीबन 8.2% एक्सपोर्ट करता है। अब आप बोलेंगे कि देखो रसिया पे तो यूएसए ने सैंक्शंस लगाए हुए थे कि भाई आप एक्सपोर्ट नहीं कर सकते और कोई नेशन इनसे इंपोर्ट नहीं करेगा। हालांकि अब जाके कल की बात है, ये थोड़ा सा इन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिव ने वहां पे जाके यूनाइटेड नेशंस में बोल दिया कि आप एक्सपोर्ट कर सकते हो, लेकिन ये ऐसा ही नहीं यहाँ हुआ है, ठीक है, इसके पीछे रीजंस है। अभी 25 मई की खबर देख लीजिए, रसिया के डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर ने एक प्रपोजल रखा था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के सामने कि यूक्रेन के जो चार से पांच पोर्ट्स है जिस पर रसिया ने कब्जा किया हुआ है, यूक्रेन के चार से पांच पोर्ट्स है जहां से वो पूरी दुनिया को एक्सपोर्ट करते हैं, उस पर रसिया ने कब्जा किया हुआ है। रसिया को तो यूनाइटेड स्टेट्स एक्सपोर्ट करने नहीं दे रहा और रसिया यूक्रेन को एक्सपोर्ट नहीं करने दे रहा। तो जो उनके चार पांच पोर्ट्स हैं उस पर पूरी तरीके से रसिया ने कब्जा किया हुआ था कि हम एक्सपोर्ट नहीं होने देंगे। तो जो एक्सपोर्ट है, जो वहां का जो माल है, वो ऐसे के ऐसे ही पड़ा हुआ है। तो सामने से 26 मई, 25 मई की ये खबर थी, 26 मई को न्यूज़ आई कि यूएस ने ये जो प्रपोजल है कि आ, जो यूक्रेन पोर्ट है वहाँ से हम माल जाने देंगे, मतलब वहाँ को उसको फ्री कर देंगे अगर आप सैंक्शंस हटाते हो, तो यूएस ने इसको डायरेक्टली रिजेक्ट कर दिया था। अभी पहला रीजन है फूड ग्रेन इन्फ्लेशन का, वो है वीट, कि वीट एक्सपोर्टिंग कंट्री जो है रसिया और you, you, Ukraine, वो पूरी दुनिया को तकरीबन 20% एक्सपोर्ट करती है, जिस पर पूरी तरीके से बंद है। रसिया को एक्सपोर्ट करने नहीं दे रहे थे और रसिया यूक्रेन को एक्सपोर्ट नहीं करने दे रहा था। दूसरे नंबर पर आता है फर्टिलाइजर। तो भाई अगर आपके पास अपनी खुद की एग्रीकल्चर करते भी हो तो दूसरी जो आपको ज़रूरत है, जो मेन रीज़न है फूड ग्रेन इन्फ्लेशन का, वो है फर्टिलाइजर। अगर मैं बात करूं फर्टिलाइजर की, तो फर्टिलाइजर में सॉरी जो टॉप मोस्ट कंट्रीज है जो एक्सपोर्ट करती है फर्टिलाइजर, ये ट्वेंटी ट्वेंटी का डेटा है, तो उसमें सबसे पहले नंबर पे आता है रसिया। तकरीबन ये सेवन बिलियन यूएस डॉलर के तकरीबन का जो वैल्यू वर्थ है उसको एक्सपोर्ट करती है पूरी दुनिया में। उसके बाद नंबर आता है चाइना का, जो तकरीबन six point three seven US billion dollar का फर्टिलाइजर एक्सपोर्ट करती है। उसके बाद तीसरे नंबर पर आता है कनाडा, उसके बाद आता है यूनाइटेड स्टेट्स, मोरक्को, बेलारूस, इस तरीके से। अगर मैं बात करूं, सिर्फ ऐसा नहीं है कि ये बात बाकी देशों की है, अगर इंडिया में हम लोग वीट हमारे पास काफ़ी है, कंजप्शन की जो रिक्वायरमेंट है, जो हमारे पास सरप्लस पड़ा हुआ है वीट एक्सपोर्ट, हम वीट खुद से जो हमारे यहाँ पे होता है वो हमारे डोमेस्टिक कंजप्शन के लिए काफ़ी है, लेकिन हम पूरी तरीके से डिपेंडेंट है फर्टिलाइजर्स के लिए। कैसे? अगर आप बात करें जो leading fertilising fertiliser importing countries है, ट्वेंटी ट्वेंटी का ही डेटा है, उसमें सबसे पहले नंबर पे आता है ब्राजील, जो तकरीबन 8.03 यूएस बिलियन डॉलर का वैल्यू का इंपोर्ट करती है। दूसरे नंबर पे आता है इंडिया, 7.18 यूएस बिलियन डॉलर का। हालांकि इंडिया के लिए अभी ये फर्टिलाइजर की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हमारा अभी क्रॉपिंग सीजन स्टार्ट होने वाला है, अभी ज़रूरत नहीं थी। अभी हमारे जो क्रॉपिंग होती है उसमें फर्टिलाइजर की इतनी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन नवंबर और दिसंबर में फर्टिलाइजर की ज़रूरत होती है।
तो अगर ये रिलैक्सेशन नहीं मिलता तो इंडिया में 100% आपको महंगाई और ज़्यादा देखने को मिलती और आरबीआई जो रेपो रेट्स बढ़ा रहे थे वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली बढ़ाया जा सकता था। जो हमारे यहाँ डोमेस्टिक कंपनी है वो तीन तरीके के फर्टिलाइजर्स इंपोर्ट करती है, जिसमें नाइट्रोजन आता है, पोटास आता है और फॉस्फेट आता है। हम पूरी तरीके से डिपेंडेंट है पोटास पर। आज अगर डोमेस्टिकली भी आप मैन्युफैक्चर करना चाहते हो फर्टिलाइजर जो एग्रीकल्चर एक्टिविटी के लिए ज़रूरी है, आप अगर अपने यहाँ उगा भी लोगे, अनाज हो भी जाएगा, तो भी आपको ज़रूरत है इसकी फर्टिलाइज़र की। तो वो फर्टिलाइजर से पूरी तरीके से हम तीन देशों पे डिपेंडेंट हैं, रसिया पे, बेलारूस पे और चाइना पे। हम अपनी पोटास की जो रिक्वायरमेंट है तकरीबन 60% से ज़्यादा हम इंपोर्ट करते हैं और पोटास यूज़ होता है आपका फर्टिलाइज़र बनाने के लिए। नाइट्रोजन की भी हमें डिपेंडेंसी है हमारी। तो अगर ये फर्टिलाइज़र हम रिलैक्सेशन नहीं मिलता या ये एक्सपोर्ट या इंपोर्ट नहीं हो पाता तो आने वाले टाइम पर हमें आ, ये जो फूड हमारा जो सब्सिडी है, अगर हम दूसरे देशों से भी मंगाते तो ये सब्सिडी पे हमें बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ता, आज भी करते हैं। बट अगर ये एक्सपोर्ट फ्री हो जाता है या इंपोर्ट फ्री हो जाता है, रसिया को और यूक्रेन को बोल दिया जाता है कि आप एक्सपोर्ट कर सकते हो, तो हमें नहीं पूरी दुनिया को काफ़ी राहत मिलेगी। तो जो मेन रीज़न है फूड ग्रेन इन्फ्लेशन का, उस पर काफ़ी हद तक कंट्रोल किया जा सकेगा। आने वाले महीनों में, दो महीनों में, तीन महीनों में आप जो इन्फ्लेशन जो हमारे लिए चिंता का विषय बना हुआ है उस पर पूर्ण विराम लगने की तैयारी हो चुकी है। अगर ये यूक्रेन और रसिया का वार और ज़्यादा रुक जाता है तो जहां मार्केट आप इस वॉर सिचुएशन से पहले देख रहे थे, आप वहां होते हुए दिखाई देगा आपको। तो ये मुद्दा, ये टॉपिक मैं इसलिए आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूं कि आप लोग काफ़ी बातें सुन रहे होंगे रिसेशन को लेके, बबल को लेके, बबल इफेक्ट हो गया, इन्फ्लेशन को लेके, इस पर काफ़ी हद तक कंट्रोल लगने वाला है। तो आप ऐसा इन्वेस्टर इस समय ये वेट मत कीजिए कि मार्केट और गिरेगा तब मैं पैसा लगाऊंगा, ऐसा मौका नहीं मिलेगा। अभी से आपके जो भी आपके Stocks है जिन पर आप अपनी वॉच लिस्ट में रखे हुए हो, उन पे धीरे-धीरे पैसा इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दीजिए अगर आपके पास पैसा है, आपके पास कैश में है। क्योंकि इस न्यूज़ के बाद अगर जैसे कि आगे जो भी डेवलपमेंट्स होते हैं वैसे वो मैं आपको अपडेट करता रहूंगा, लेकिन इस न्यूज़ के बाद अब रसिया और यूक्रेन का जो मामला है वो काफ़ी हद तक एक स्टेप उस पर रखा गया है। सैंक्शंस जो है वो एक स्टेप हटा दिए गए हैं यूनाइटेड स्टेट्स की तरफ से। तो जो बाकी नेशंस को फ़ायदा मिलने वाला है, बाकी नेशंस में जो फूड ग्रेन इन्फ्लेशन का जो मामला है, जो चिंता का विषय है, उस पर कंट्रोल लगेगा, जिसका फ़ायदा पूरे, पूरी दुनिया को मिलेगा।
तो ये जो महंगाई है उस पर कंट्रोल लगेगा। और एक सवाल, एक इसका सीधा सिंपल रिपल इफेक्ट क्या होगा? अगर देखो महंगाई, महंगाई पे कंट्रोल लगता है तो सीधा सीधा है कि जो सेंट्रल बैंक है उनको एग्रेसिवली अप्रोच नहीं लेने की जरूरत है। जो वो रेपो रेट्स बढ़ाने की कोशिश कर रही है कि हम जल्दी से जल्दी बढ़ाएंगे, वो नहीं करेंगे, क्योंकि अगर रेपो रेट्स इतनी जल्दी एग्रेसिवली बढ़ाना पड़ता है तो उसकी वजह से लोन ग्रोथ रेट भी कम होता है। तो चीज़ों को बैलेंस लेके चलना पड़ता है। तो इस चीज़ पर काफ़ी हद तक कंट्रोल लगेगा, लिक्विडिटी मार्केट में दोबारा आ सकती है। ये मेरा परसेप्शन है, आपका अलग हो सकता है, लेकिन ये हमारे लिए इन्वेस्टर कम्युनिटी के लिए काफ़ी अच्छी खबर है कि जो सैंक्शंस है, फूड ग्रेन इन्फ्लेशन का जो मेन रीजन था वो उस पर अब यूनाइटेड स्टेट्स ने वो सैंक्शंस हटा लिए हैं। तो आज के लिए इतना ही था। आई होप इस वीडियो से किसी ना किसी तरीके से आप हेल्प मिलेंगी। इन्वेस्ट करते रहो, वेट मत करो कि अब मार्केट और गिरेगा, आपको इन्वेस्ट करते रहना है। एसआईपी को कंटिन्यू करते रहिए, जो भी Stocks आपकी वॉच लिस्ट में उसमें धीरे धीरे अपना एक्सपोजर बढ़ाते रहिए। फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।